लोगसभा चुनाओ से पहले बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने लालू यादो के मुसल्मान और यादो यानी माई समिकरण की तर्च पर पीएम प्लान बनाया है। इसका मतलब है पिछडे और मुसल्मान। दरसल अलब संख्यक समुदाय को रिजाने के लिए नितीश कुमार की सरकार ने दो बड़े फैसले लिये हैं। इस सजारुपय का मानदे मिलेगा। बता दें कि अलब संख्यक वर्क के युवाओं को रोजगार के लिए बिहार में सीम अलब संख्यक उद्यमी योजना की सुरुवात की जाएगी। कैबिनेट की बैठक में इसे पारित कर दिया गया है। योजना के तहट अलब संख्यक युवाओं को परियोजना लागत को देखते हुए 10 लाख रुपय का कर्ज राज सरकार मुहया कराएगी। इससे पहले राज सरकार ने तालिमी मरकज के वर्तमान मानदे को 100% बढ़ा दिया था। यानि उनका मानदे 11,000 रुपय प्रतिमा से बढ़ा कर 22,000 प्रतिमा करने की मंजूरी निती सरकार ने पिछली कैबिनेट बैठक में ही दे दी थी। महादलित और अल्ब संख्यक बच्चों की स्कूलों में संख्या बढ़ाने के लिए राज्य सरकार में तालिमी मरकज और तोला सेवकों की ओधारणा पर काम किया। बिहार में तोला सेवक और तालिमी मरकज के 30,000 पद स्रिजित किये गए। अभी राज्य में 27,918 केंद्र चल रहे हैं। सच बात यह है कि नितीस कुमार को मुस्लिम वोटों की चिंता सता रही है। बिहार में कॉंग्रेस की सत्ता का दौर खत्म होने के बाद आरजेडी मुस्लिम वोटों की एक मात्र दावेदार बन गया था। नितीस कुमार ने आइस्ता आइस्ता मुस्लिम वोट बैंक को अपने पाले में कर लिया। भाजपा के साथ रहते हुए भी नितीस से मुस्लिम वोटर नहीं बितके। इसलिए कि कई मौकों पर नितीस ने साबित किया था कि वे मुसल्मानों के साथ हैं। वा चाहे विधान सभा में प्रतिनिद्ध्यु की बात हो या उनके कल्यार की योजना है। मुसलिम तपके को खुस करने के लिए ही नितीस ने नरेंद्र मोदी के PM फेज घोसित होते ही भाजपा का साथ छोड़ दिया था। कई मौकों पर मोदी की उपेक्षा कर नितीस ने मुसलिम तपके में अपनी विश्वसनियता कायम रखी। लेकिन साल 2020 के विधान सबाद चुनाओं में नितीस को गहरा जटका लगा। ऐसा सिर्फ नितीस के भाजपा के साथ आते जाते रहने के कारण हुआ। साल 2015 के विधान सबाद चुनाओं में जेडियू का पार्टनर आर जेडी था। तब नितीस की पाटी से 5 मुसलिम कैंडिडेट जीते थे। साल 2020 में उनमें से 4 को नितीस ने दुबारा टिकट दिया। फिर भी कोई जीत नहीं पाया। के जी टार टार टो प्वच्ष नेडिक टूड़ में जे सकते है। चेंद्बी प्वच्च्पी जी